हैं। यहाँ पर मैंने लिया है अम्ब्रेला जो हम यूज करते हैं और कहीं इधर उधर रख देते हैं, जो हमें टाइम से नहीं मिलता है। तो हमें करना क्या है, आपके पास ऐसे कोई बैग हो तो ये देखिए मेरे पास एक जो बैग मैं यू, यूज कर रही हूँ यहाँ पर, ये है मेरे ट्राईपॉड का बैग जो यूँ ही पड़ा था मेरे घर में, मैंने इसे एज अ ऑर्गेनाइज़र यूज किया है और इसको हैंग कर दूँगी मैं किसी भी जगह पर, जब भी हमें इसका काम लगेगा हमें ये ईज़िली मिल जाएगा। अगर हम इसी तरह से अपने घर को ऑर्गेनाइज रखेंगे तो ईज़िली हमें सामान भी मिल जाएगा और हमारा काम आसान हो जाएगा। यहाँ पर मैं दूसरी टिप शेयर कर रही हूँ जो कि है एक पॉलीथीन मैंने ली है, इसी का यूज करके हम एक ऐसा ऑर्गेनाइज़र बनाएंगे जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। आप इस तरह के ऑर्गेनाइज़र घर में बना करके बहुत सारे सामान को ऑर्गेनाइज रख सकते हैं, varticalspace अपना यूज कर सकते हैं। तो देखिए ये जो मैंने पॉलीथीन ली है बहुत ही सॉफ्ट वाली पॉलीथीन है, तो देखिए कहीं ना कहीं आपको घर में मिल ही जाएगी। तो इस तरह से इसको कट करके हम निकाल लेंगे या फिर आप इसको फोल्ड भी कर सकते हैं जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगी, इसको कट कर दूँगी। तो कट करने के बाद हम चलिए दिखाते हैं कि इसको हम कैसे यूज करेंगे। तो इसे मैं यूज कर रही हूँ अपने किचन में। तो नीचे जो ड्रॉर बने होते हैं मैं इसको यहाँ पर ग्लू गन की हेल्प से पेस्ट कर दूँगी और ये हमारा एक ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी हो जाएगा। तो इसमें मैं जो हमारी पॉलीथीन्स होती हैं मैं वो ऑर्गेनाइज करूँगी और जो इधर उधर पड़े होते हैं तो अच्छे से हम यहाँ पर ऑर्गेनाइज कर सकते हैं जो यूं ही पड़े होते हैं पॉलीथीन हमारे घर में इधर उधर। तो इस तरह से एक हमारा स्पेस रेडी हो गया है पॉलीथीन कलेक्ट करने के लिए। यहाँ पर देखिए इस तरह से हम पॉलीथीन रख सकते हैं क्योंकि पॉलीथीन भी हम यूज करते हैं, कभी ना कभी हमें ज़रूरत इसकी पड़ती रहती है। तो इस तरह से आप अपने varticalspace को यूज कर सकते हैं। तो कैसी लगी आपको ये टिप्स ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा क्योंकि इस तरह के हैक्स और टिप्स से हमारे जो काम आसान हो जाते हैं उसके लिए एक लाइक तो बनता ही है। तो इस तरह से जब भी हमें पॉलीथीन की ज़रूरत होगी हम इस यहाँ से लेकर के यूज कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले टिप्स की तरफ।
अगली टिप्स मेरी इस झाड़ू को लेकर के है। तो झाड़ू को हमें ऐसे यूज़ करना है। तो देखिए मैं दिखाती हूँ हमें करना क्या है। तो झाड़ू में हमें इस तरह का कोई भी कैरी बैग हो आपके पास, इस तरह से पहना दीजिए उसमें, और उसके बाद किसी डोरी की हेल्प से इसको बंद कर दीजिए, इसमें गांठ लगा दीजिए अच्छे से, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो इस तरह से हमारा एक जाले साफ़ करने का ब्रूम रेडी हो गया। तो आपको लग रहा होगा कि हम डायरेक्ट झाड़ू से भी तो साफ़ कर सकते हैं। जी हाँ, साफ़ कर सकते हैं, लेकिन जब हम जाले साफ़ करते हैं डायरेक्ट झाड़ू से तो जो जाले होते हैं झाड़ू में लिपट जाते हैं और जो निकालने में थोड़ा हमें टाइम लगता है। और इस तरह से कैरी बैग को बांध करके साफ़ करने से ये होगा कि जो भी जाले होंगे कैरी बैग में लगेंगे या फिर नीचे गिर जाएंगे, और उसके बाद कैरी बैग को आप थ्रो भी कर सकते हैं। तो यही थी मेरी टिप्स। आई होप आपको ये टिप्स समझ में आई होगी। हो सकता है बहुत से लोग ये भी कमेंट करें कि जाले साफ़ करने का ब्रूम तो मार्केट में भी मिलता है। जी हाँ, मुझे पता है मार्केट में भी इस तरह के ब्रूम मिलते हैं जिससे हम जाले साफ़ कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम क्रिएटर्स क्या करते हैं, जो हमारे पास आइडियाज़ होते हैं हम वो शेयर करते हैं। तो देखिए घर में जो चीज़ें हैं हम उन्हीं को यूज करके अगर अपने काम को आसान बना सकते हैं तो फिर पैसे क्यों खर्च करने। इस तरह से कैरी बैग को फोल्ड करके हम ये जो हमारी पाइप वगैरह होती हैं ऊपर, उसको भी साफ़ कर सकते हैं और हम पंखे वगैरह भी साफ़ कर सकते हैं। आई होप टिप्स आपको अच्छी लगी होगी। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले टिप्स की तरफ। तो मेरी अगली टिप्स ये है, तो ये मेरी जो दूसरी वाली टिप्स थी उसी से मिलती जुलती है। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक टॉय बॉक्स जिसमें मैं लगाऊंगी डबल साइड टेप, जिसको नैनो टेप आप लोग बोल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं वही यूज़ कर रही हूँ। एक्चुअली ये डबल साइड टेप ही है, तो ये कोई बैलून <laughs> बनाने वाला टेप नहीं है, ये डबल साइड टेप ही होता है। तो देखिए यहाँ पर मैं यूज करूँगी अपने डोर पे, जो अलमीरा की डोर होती है वहाँ पे इसको पेस्ट कर दूँगी। तो यहाँ पर मैं हल्के फुल्के कपड़े रख सकती हूँ, जैसे हमारे हैंकीज़ हो गए, बच्चों के एसेसरीज़ हो गए। तो यहाँ पर छोटे-छोटे सामान को हम रख सकते हैं, क्योंकि जब हम किसी छोटे कपड़े कपड़ों को या फिर जो छोटे-छोटे सामान होते हैं घर में बच्चों के या फिर हमारे ही, अगर हम एक उसको स्पेस दे देते हैं ना तो वो चीज़ हमें टाइम से मिल जाती है। अगर हम यूं ही कपड़ों के साथ मिक्सअप करके रखते हैं तो वो मिलती नहीं है टाइम पे।
इस तरह से हम उसमें छोटे छोटे एसेसरीज और हैंकीज वगैरह रख करके यूज कर सकते हैं। आई होप आपको ये वाला टिप्स भी अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले टिप्स की तरफ। देखिए इस तरह से भारी भरकम सिलेंडर को इस इस तरह मैट पर रख करके हम एक जगह से दूसरी जगह पर मूव कर सकते हैं, क्योंकि हम अगर सिलेंडर उठाते हैं तो हम लेडीज़ को प्रॉब्लम हो जाती है। तो आई होप आपको ये टिप्स भी अच्छी लगी होगी। अगली टिप्स मेरी ये है इसी सिलेंडर को लेकर के। तो देखिए सिलेंडर हमारे घर में यूं ही पड़ा होता है, जो देखने में एक क्लटर क्रिएट करता है। तो देखिए यहाँ पर उसी के बराबर मेरे पास एक थाली थी जो मैं यूज नहीं करती हूँ, और यहाँ पर मैंने बनाया है एक सिलेंडर का कवर। तो ये बहुत पहले मैंने बनाया था। तो देखिए इस तरह से मैं इसको यहाँ पर पहना दूँगी, जो सिलेंडर से ढक जाएगा और देखने में सुंदर लगेगा। उसके बाद हम इस सिलेंडर को कहीं भी रख रख सकते हैं। उसके बाद हम इस पर कोई भी डेकोरेटिव सामान रख करके इसको सजा सकते हैं, जो देखने में अच्छा भी लगेगा। जो पहले क्लटर क्रिएट करता था अब सौ पीस बन के रेडी हो गया है। आई होप आपको ये टिप्स भी अच्छी लगी होगी।
तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा कौन सी टिप्स आपको सबसे ज़्यादा अच्छी लगी। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ऐसे और आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching my video.